आज हम आपिशा शेयर करने जा रहे हैं बीफ दम बिर्यानी की रेसिपी बहुत ही कामें विए से बहुत ही चैपट बनके तयार होती है खाने में बहुत ही तिस्ट लगती है एक बार आप रप्राइज जरूर कीजिएगा में चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा कमेंट करके की ज़रूर बताइए का आपको हमाई रेस पर कैसी लगे एक बार आप इस तरह से बनाके देखिए बहुत ही मज़ी के लगती खाने में बहुत ही च्श्ट लिपती है जली देख लेते हैं मैं इसको कैसे बनाया है अब सब्सक्राइब कर लेते हैं वोस को एक प्रेशर कुकर में डाल देना है इसके साथ इसके नमक नहां पर हम वन टी स्पून डाल लेंगे नमक आपने सौदानू साल डाल लेजिएगा इसके साथ नहां पर हम एक मिडियम साइज की प्याज लिए थे जिसको हमने इस तरह शचैन तरह से रफ्री चोप कर लिए हम इसको डाल देना है इसलिक साथ रेते हैं इसको यह पर हमने टेबल इसको नहीं है तो यह सब्सक्राइब लिए दो शूटी राची दाल चिलनी के तुपड़ा है और जवुतरी पूरी दिलारे इस साब्सक्राइब हम फ्रैसे लाल म मिर्चे लिया है इसे चाहर से पांशन में पानी डाल दिना है यहां पर 500 ग्रम चाहब लिया है अब उसके डबल पानी ले लिए तक पका लेंगे व्ली तक हमारा डोलो चामल लिया है इसको हमें में बास्मतिर हो आप यह को ले सकते हैं इसको अच्छे पानी अधे इसको बिलियों सेयों फ़कर सकते हैं चार सेبة सीटी लग चुकी है, my champagne कोट इसको कोला चौका है, अब देख हम इसको हम साई रग देंगे और की जैष्ट में वह अलग कर लेंगे और इसको पानी को अलग कर लींगे आप सबसे पहले हमें खुझबूदयार मसाले की तयारी खने चार्चंग अो छोटी ली इसको ब्रवार बना लीँगे हैं इसको बनाना इसको बनाना इसको बंदर बना लीडे है कि इसे यहां पर देल हमारा इसके रहा है इसको चला दिया दिया है। प्रेम करेंप केब फ्र है उन्या हमें पासरुक्त से करेंगे उयर्युवयत के फ्राई करें। बंटमिकों पलते ही इसे हम प्राई तेंगे तुछकत कशले से फ्राई करेंंक पक्रेस करें बाले, olsun बाले, i- scream कहते हीई सब्सक्राइब कर देख सकते हैं एक में फ्राइब करते हैं इसको दाल देना है तेल को अच्छे से प्राइब कर लिए आप देख सकते हैं सब्सक्राइब कर देख सकते हैं अजितर को भी खुला देना हैं यहां यहां पर दमख़न सब्सक्राइब कर दोसे दलना है यहां पर 2-3 केपल इस्पूल में डाल देना है यहां पर आपका चामल बगरा बिच्छा से नमक डाल दिएगा पर ना करते हैं इसमें ने अफ़सी जलना है कि इधर आमने अपने सभी मसालों के अच्छे से भूल लिया है हमारा जो पानी था हमें इसको इस्टेनर की मदशिश में यहाल दिएयर से ना है इसनिए इसको कि मदzes से चाल लेना है क्योंकि इसमें टोभर ढ़गाइड है है । इसमें शिայ पनी डाले रहा है सब्सक्राइब करें अगर आपनी कम है तो आप पानी स्पून नॉर्मल पानी इसमें डाल सकते हैं इसलिए के साथ इसमें हम वन टीस्पून विनेगर डाल देंगे इससे हमारे चामल बहुत ही खिले खिले बनके तयार होते हैं चार से पांच देखे फिलेम को एकदम लो कर देंगे और बिर्यानी को अपने दम पे लगा देंगे यहां पर हमने जो प्याज को फ्राइब करके रखा था हमें उसको इस तरह से डाल देना है इसको एपने बढ़ेंगे यहां बेने फुल अलिया हो इस हम ऑली है और इससरह कोब पर यहां पर यहां पर हमने पर नीव को इस तरह से, इसको इस्की अके इसको तरह से पांट का है, इसको बोक्त ऐखायाि बाल दो और इसविज इसी तरह से हमें सभी को सजा देना है फ्लेम को यहां पर हमने बिल्कुल मीडियम तू लो कर दिया है इसके उपर अगर भववना पतला है तो आप इसके नीचे तावा भी रख सकते हैं तावा रख के जो है इसके उपर इसको दम पर लगा दीजिए अगर आपका मूटे तले प्लेम को बन करतें गार पांश मिनट के लिए पांश मिनट बाद हम इसको सर्फ करेंगा आप जब भी बिर्यानी बिलाई है आप उसको इसी तरह छोड़ दिये तो हमारे चामल बहुती खिले के लिए और बहुती अच्छे बनके तयार होते हैं आप इसके हमारी बिर्यानी जबने गार त्यार रिंघ पांश इसको कि उसाली तयार होती यह चानीёл के क्वेत तयार को इससे सबके लोगके तरह त्यार ह Collins कि इसको यह शाने करेंगा जार होती बनके तब अस्ति हो फ्राई बंच कर दिंग तरा से भक्राइस भाए में वीट्पमाह Sisya स्सिल्ध को आइत कि इसे लाइक कीजिएगा शेयर कीजिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा कमेंट करके जरूर तहीएगा आपको हमाई रैस्पी कैसी लगी एक बार आप लोग ट्राइज जरूर कीजिएगा